अलो वच्छो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल बहुत ग्लासेस पर तो वच्छो कुछ थोरी portion भी है और कुछ छो चोट कूछ नसे जो mix च्रेटी कूँ बेवह और कुछ कूछ कूछ न कर देचे एक एक सी नूट्य जो की एक फिक्स डेट को स्तार्ट होती है और और continuously चलती रहती है तो continuously जो चलती रहती है उसको बोलते हैं पर पैचुटी तो इसका option बनेगा आपका भी पर पैचुटी उसके बार next question है हमारे पास कहता है कि fund which is created to accumulate money over the years to discharge a future obligation is called future में कोई खर्चा हमें करना है तो उसके लिए हमें फंड क्रियेट करते हैं तो फंड को हम क्या बोलते हैं जिसमें फंड को इक पैसे को इक खटा करते हैं तो उस फंड को बोलते हैं sinking fund the amount of future value of perpetuity अब जो perpetuity जैसे अपने first question में देखा कि perpetuity तो मतलब continuously चलती रहती है अगर जो चीच चलती रहेगी तो उसकी future value निकालनी मुश्किल है तो उसमें वहगा undefined उसकी future value counter नहीं कर सकते हैं bond का question हमारे sales levels में नहीं है तो bond वाले question जोंगे उनको हम skip कर देंगे तो six question में कहता है कि fixed payment made by a borrower to a lender at a specific date every month to be clear of the loan loan को clear करने के लिए जो आप specific amount हर महिने या जो भी specific period होता है उस period को आप जमा करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं loan हमारा cover करने के लिए हम उसको बोलते हैं EMI 7th question में कहता है if each EMI is used to pay interest and part of the principle then loan is said to be अगर हर एक EMI के अंदर interest भी होता है और उसके अंदर कुछ principle का जो part है वो भी हम pay करते हैं तो उसको बोलते हैं amortized ठीक है amortization of loan का मतलब हो गया कि जो आप EMI पे करते हो ना EMI के अंदर आप interest भी पे करते हो और कुछ part principle का भी पे करते हो दाकि दीरी दीरी हमारा जो loan है वो पूरा का पूरा खतम हो जाए उसके बाद question number 8 में कहता है the reduction of a original price of a fixed asset over a period of time due to use जब आपके पास एक fixed asset होती है और time के according आप जैसे इसको use करते जाते हो तो उसकी value depreciate होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं depreciation the time period in which an asset is expected to be functional and fit for the purpose is called जब आपके पास एक asset होती है आप उसको जब तक use करते हो तो जो time span होता है उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोल देंगे useful life which of the following is not the value of depreciable asset at the end of its useful life इसमें से कौन सी value वो नहीं है जो नहीं है वो आपको बतानी है जो value हम कम करते जाते हैं कम करने के बाद जो आपके पास उसकी asset की value बचती है तो वो उसको हम क्या नहीं बोलते हैं तो scrap value हम उसको बोलते हैं इसलवेज वेल्लू भी हम उसको बोलेंगे ठीक है depreciated value भी हम बोल सकते हैं हम उसको useful value नहीं बोलते हैं जब आपने पूरा का पूरा उसको use कर लिया जितना वो use हो सकता है उसके बाद अगर आप उसको sale करते हो तो उससे आपको क्या amount मिलता है तो उसको आप useful value नहीं बोल सक of every six month हर छे मेने के बाद payment हो रही है और continue चल रही है मतलब perpetuity है कौन सी perpetuity है at the end payment हो रही है तो पहली टाइप की perpetuity है और interest चार परसेंट है पर चार परसेंट नहीं लेंगे क्योंकि छे महिने का है इसाब से यानि साल में दो बार count हो रहा है तो आप आर को लेंगे यानि आई को लेंगे आप 4 upon 2 यानि 2% है तो जब आप इसकी present value निकालेंगे तो फार्मूला लगाएंगे आर अप आई आर आपको दे रहेंगे 800 आई आगे आपके पास 2 upon 100 100 को यहां लिख लो आप सिधा 400 इसको multiply करेंगे तो आजाएगा आपके पास 40,000 अंसर बनेगा 11 का भी खुश्य नंबर 12 में कहता है कि what sum of money invested now could establish a scholarship of rupees 2500 which is to be awarded at the end of every year forever if money is worth 4% compounded annually यह कह रहा है कि आपको 2500 रुपे की scholarship देनी है हर साल के end में देनी है और जो interest है उस पर 4% आपको मिल रहे है compounded annually तो कितना पैसा आपको जमा कर देना चाहिए यहां पर भी फर्स टैप की परपेशुटी यह वही है आर आपको चाहिए जो scholarship आपको पे करनी है साल के end में तो ट्वेंटी फाइव और चार परसेंट के एसाब से कितना पैसा बनेगा इसको काट दिया हमने पच्चिस पच्चिस हो गया छेस्सों पच्चिस फिर दो जीरो यह वासट हजार पान्सों रुपे तो ट्वेल्थ का अंसर बनेगा कुशन नंबर 13 में कहता है कि वट रेट ओफ इंट्रस्ट विल्द प्रेजेंट वेल्व परपेजुटी ओफ रूपीज फाइव अंडड पेबल अड़ एड़ एच क्वार्टर बी रूपीज फुर्टी थाउजन यह फुर्टी थाउजन आपको पी दे दिया ठीक है वट रेट ओफ इंटरस्ट यानि आई आपको निकाल ना है परपेजुटी आपको देदी आर की वेल्व 500 है और पी की वेल्व 40,000 है अई आपको निकाल ना है आई को माल लेते एक्स परसेंट लेकिन यह हर क्वार्टरली पेमेंट हो रही है तो एकस अपान में 4% हो जाएगा यानि X upon 400, तो अब यहां भी payment end में हो रही है, at the end हो रही है, तो first time की perpetuity है, तो present value यह आ गई, R हमारे पास यह आ गया, आई यह आ गया, इसको solve कर दो, 2-0 इस से cancel करो, 2-0 इस से cancel कर दो, 4 से भी cancel कर दो, X आ जाएगा आपके पास 5%, option बनेगा, इसको 13 का भी, question number 14 में गयादा, present value of purpose duty of rupees 750 पेबल at the beginning, यहां पर अब beginning में payment है, तो purpose duty of type 2 है, present value बतानी हैं, तो उसमें formula लगेगा, P equals to में R plus R upon I, तो purpose duty 750 गी है, plus 750 upon में I, interest है 5% per annum, और इसमें कुछ quarterly, half yearly कुछ नहीं है, तो 5% ही रहेगा, into में 100 दर आ जाएगा, तो इसको इस से काटोगे, यह आ जाएगा 15,000, तो जीरो, पाँच, साथ, पाँच और एक, 15,750, यह आंसर बने का 14 का भी, Queshion No. 15 में कहता है कि, what amount should we deposit at the end of every 6 month, कि हर 6 मिने बाद आपको amount deposit करना है, to accumulate rupees 50,000 in 8 years, if money is worth 6% per annum compounded semi-annually, यानि जो rate आपको दे रखा है, 6% ना रहकर वो रह जाएगा, half yearly करना है तो इसलिए 3% रह जाएगा, time आपको 8 साल का दे रखा है, 8 साल का नहीं होके, यह 16 साल हो जाएगा, 16 half year हो जाएगा, actually और जो total आपको amount इखटा करना है, वो आपके पास है जाएगा, 50,000, तो जो sinking fund का formula आपको use करना है, तो amount का formula होता है, r into में, 1 प्लस i raise to power n, divided by i, minus 1, एक ही जाएगा, put करते हैं, 50,000, r आपको निकालना है, 1 प्लस i की value होगे, आपके पास 3% मतलब 0.03, इसकी power हो जाएगी, 16 minus 1, divided by 0.03, इसको इदर लागे, multiply करोगे, 3, 5, जाब 15, decimal के बाद 2 digit हैं, तो 2 0 को छोड़ दो, इसकी value आपको दे रहेगे, 1.6047, minus 1, यार, पूरे के साथ multiply होता है, इसमें से इसको minus करेंगे, तो 0.6047, इसको आप इदर लाओ, आर की value आगे, आपके पास यह, इसका आप decimal अठाओगे, decimal अठाओगे, तो उपर 4 0 और आ जाएगे, नीचा जाएगा, 6047, अब आपको यह देखना है, कि इसमें से कौन सा आपका answer आएगा, अब एम सी को उसमें फाइदा ही होगा, कि आपको पूरा division करने की जरूद ने पड़ेगी, जब आप इसको divide करोगे, तो starting की एक दो value से यह आपको पता चल जाएगा, यहाँ पर 6 है, तो 6 को आप 2 से करोगे, तो 6 तूज़ा 12 आएगा, यानि 3 वाला तो case बनेगा नहीं, तो यह तो option में आएगा यहाँ भी 2 है, यहाँ भी 2 है, यहाँ भी 2 है, अगली digit से हमें answer पता चाल जाएगा, तो 27 जा 14, 24 जा 8, प्लस 1 9, 0, 26 जा 12, 10 माइनस 46, 9-90, इदर आएगा 9, 4-22, उपर से दा रहे होगे 0, अब यहाँ पर 6 को आप multiply कर दोगे 4 से, तो 6 फोजा 24 आजाएगा, तो यानि आप आगे करने के जरूद भी नहीं है, option बनेगा हमारा यह, 2480.57, अगर अगली digit भी यहाँ सेम होती, तो फिर एक digit आपको और निकालने पड़ेगी, तो इस तरह से आपको पूरा डिविजन करने के जरूद नहीं पड़ेगी, यह बॉन्ड का है, बॉन्ड को छोड़ देते हम, option number 20, इसमें कहता है कि Mr. X बोरोड रुपीज 5 लेक, from a bank to purchase a house, and decided to repay the loan by equal monthly interest, at 7.5% per annum, compounded monthly, then EMI, EMI आपको बताने है, तो EMI निकालने के लिए, जो EMI का फार्मुला है, EMI का फार्मुला आप लगाओ पहले तो, EMI का फार्मुला, reducing balance method वाला लगाना है आपको, अब ये depend करेगा कि इसकी value, जो N यहां पर आपको दे रेक है, ये plus में है या minus में है, अगर ये plus में है, तो आप plus वाला फार्मुला लगाओ, अगर ये minus में है, तो माइनस वाला फार्मुला लगाओ, तो EMI का फार्मुला क्या बनेगा, हमारे पास यहां पर, principle into interest into 1 plus I की power N, divided by 1 plus I की power N minus 1, जब पावर पॉजिटिव होती है, तो ये वाला फार्मुला होता है, ठीक है, अब इसमें वेल्यू आपको दे रखे हैं, वो पूट करूँ, principle कितना loan amount है, पाँच लाग का loan amount है, इंटर आई कितना है, आई 7.5% है, लेकिन, compounded मंतली हो रहा है, तो 12 से इसको divide करना, अब 12 से divide करके, आपको कुछ सोचने की जरूत नहीं है, ये जो दे रखे हैं ये यहां पर आएगा, 0.00625, तो यहां पर आप पूट करो, 0.00625, यहां आजाएगा, 1 प्लस 0.00625, एन कितना आएगा, कितने साल के लिए loan लिया है, loan लिया है उसने, इक्वल मंतली इंटरस्ट, टाइम तो उसमें लिखा ही नहीं है, कॉशन चेक करते हैं गबार, कॉशन नूम्बर 20, 10 साल का टाइम दे रखा है, यहां पर मिस हो गया है, ठीक है, 10 साल का टाइम है, अब 10 साल का टाइम है, तो उस टाइम को भी आपको 12 से मुटिप्लाई कर देना है, क्योंकि मंतली इंटरस्ट आपको पे करनी है, तो एन की जाए रखना आपको 120, नीचा आजाएगा, 1 प्लस 0.00625 की पावर, 120 माइनस 1, इसको इस से मुल्टिप्लाई करोगे, तो 550 25, 520 10, 10, 12, 560 30, प्लस 131, और उसके बाद देखो, डेसिमल के बाद 5 डिजिट है, तो 5 0 को छोड़ दो, तो बस यह बचेगा, इंटू में, इसकी जो वैल्लू है वो आपको दे रहे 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 रहे, 2.1,1,2,1, divided by 2.1,1,2,1 में से 1 माइनस करोगे, तो यह रह जाएगा आपके बास, 1.1,1,2,1, ठीक है, दोनों के डेसिमल आप यहां से कैंसिल कर दो, अब आपको इसको मल्टिप्लाई करके इससे डिवाइड करना है, अब मल्टिप्लाई करके डिवाइड करना है, फिर आपको आपको आंसर निकालना है, तो अब यहाँ पर तो सब आपको manually करना पड़ेगा इसको multiplication कर लो पहले दो 3, 1, 2, 5 को multiply करना आपको 2, 1, 1, 2, 1 से यहाँ आएगा 5, 2, 1, 3 2 से करेंगे 2, 5 ज़र 10, 2, 2 जब 4, 5 2, 1 जब 2, 2, 3 जब 6 फिर आएगा 5, 2, 1, 3 फिर 5, 2, 1, 3 फिर आएगा 0, 5, 2, और 6 तो 5, 2, 5, 5, 10 और 11, 3, 2, 5 5, 2, 7, 5, 12, और 11, 13, 6, 7, 7, 2, 9, और 11, 10, फिर 3, 4, 4, 5, 9, और 11, 10, 3, 2, 5, और 11, 6, और 6, यह बनेगा और इसको डिवाइट करना आपको 1, 1, 2, 1 से, 1, 1, 2, 1, अब इससे डिवाइट करोगे तो आपके पास पहली जो डिजिट है वो आनी चाहिए पांच, योगी छे से करेंगे, छे से करेंगे, करके देख लेतें, छे से, 6, 6, 2, 12, 6, 6, 7, 6, से जादा हो जाएगा, पहली डिजिट आनी चाहिए, पांच, पहली डिजिट अगर पांच आनी चाहिए, तो मतलब आंसर बन गया आपका, 5935, तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो, में यही फायदा है कि आपको पूरा कॉश्चिन को सॉल्व नहीं करना पड़ेगा, आपका आंसर उससे निकल जाएगा, 21st में कहता है कि एसेट है, जिसकी कोस्टिंग 15,000 रुपे है, और एक्स्पेक्टी तो हैव एव यूसफूल लाइफ फाइव यर्स, इस स्क्रेब वेल्व फार्मुला होता है, सी माइनस से अपोन एन, सी मतलब ओरिजिनल कोस्ट है, वो 50,000, 15,000 है, और यूसफूल लाइफ पांच साल है, स्क्रेब वेल्व थीन हजार है, तो पांच जार में से थीन हजार माइनस करो, बारह हजार, पांच से डिवाइड कर दो, तो 2400 रुपे, तो डेप्रिशेशन आजाएगा इसका 2400, एक मशीन ने उसकी कोस्टिंग रुपीज सी, लब सी हमें निकालना बड़ेगा यहां पर, वोड रिदूस तो 10,000 इन 7 यर, साथ साल के अंदर रिदूस हो के वो इतनी हो गई, इफ एन्वल डेप्रिशेशन चार्जिज रुपीज 10,000, तो डेप्रिशेशन आपको 10,000 दि 10,000, C-S, स्क्रेर वेलू भी 10,000 है, टाइम लगा साथ साल, साथ को इस से मल्टीप्लाइए कर तो 70,000, और यह तो 10,000 माइनस में दरा के प्लस हो जाएगा, तो यह हो जाएगा 80,000, तो आंसर बनेगा 22 का A, 23, 23 में करता है कि एक वीकल है, जिसकी कॉस्टिंग 1,25,000 है, और स्क्रेर वेलू उसकी 25,000 है, इफ दा एन्वल डेप्रिशेशन चार्जिज रुपीज दिस, देने यूस्फोल लाइफ, इसमें आपको एन निकालना है, तो डेप्रिशेशन है, उसका 12,500, कॉस्टिंग है, इतनी, और स्क्रेर वेलू है, 25,000, एन आपको फाइंड करना है, पिस एन को तो आप इधर लिया आना, इन दोनों को माइनस करोगे, और ये निच्छा आजाएगा, 125,000, ये कैंसल, और इससे इसको डिवाइट करोगे, तो आजाएगा, आठ, एन की वेलू आजाएगी, आठ साल, क्रेशन नमबर 24, इसमें गयाता कि, how much money must set aside each year, so as to replace a machine, that will cost रूपीस 15,000, आफ्टर 8 year, एक मशीन को आपको replace करना है, 8 साल में, तो आपको इतना पैसा इखटा करना है, the rate of interest 12% per year compounded annually, तो आपको value दे रखी है, यहाँ पर भी sinking fund आप कर लें, क्योंकि machine के लिए आपको amount इखटा करना है, amount कितना इखटा करना है, 15,000, और आपको निकालना है, 1 प्लस आई, आई है आपके पास 12%, 12% का मदलब 0.12, टाइम है 8 साल, minus 1, 0.12, इसको यहाँ multiply करो, बारा और पंदरा को multiply करते हैं, तो 180 आता है, और decimal के बाद दो डिजिट हैं, तो 2,0 छोड़ दो, इसकी value वह दिरेखिया, आपको 2.4759-1, इसको minus कर लो, 1.4759, इसको इधर लाओए, इसका decimal आप अपटा दो, 1, 2, 3, 4, 0 आ जाएंगे, तो यहाँ पर आपको divide करना है, 1, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 1, 4, 7, 5, 9 से, तो यह 14,000 को अगर आप 1 से करोगे, तो 14,000, 759 आ जाएगा, 10-91, 9-5, 9-7, 7-4, फिर 0, अब इसको multiply करना चाहिए, हमें किस से, अगर हम 3 से करेंगे, तो ज़्यादा हो जाएगा, 2 से कर देते हैं, तो 2 से करेंगे, यहाँ पर तो देखो, 2 किस में आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो में और जाना पड़ेगा, ठीक है, तो 2 से करोगे, 2 निमठारा, 2, 5, 10, 11, 2, 7, 3, 15, 2, 4, 8, 9, और 1, 2, 10 में से 8, 2, फिर, 10 में से 1 जाएएगे, 9, फिर 13 में से 5, 8, 11 में से 9 हो गए, 2, अब इसको अगर हम करते हैं, 2 से तो जादा हो जाएगा, 2 से करेंगे तो यह आएगा, तो मतलब एक से करना पड़ेगा, तो 1, 2 के बाद फिर 1 आएगा, मतलब यह वाला उप्शन भी नहीं आएगा, यह भी नहीं आएगा, इन दोनों में से एक उप्श आ रहे हैं, तो इसका मतलब हमारा आंसर इसमें ए बनेगा, इसमें कहता है, इसमें कहता है, यह सेंकिंग फंड क्रिएट कि हमने, जो हमें करजा उतारना है, 10,000 का 25 साल के अंदर, how much money should be provided out of profit each year for the sinking fund, if the investment can earn interest at the rate of 4% per annum, तो अब यहां पर आपको 4% per annum का interest दिया हुआ है, same formula लगा देंगे, amount आपको 10,000 का इखटा करना है, और आपको निकालना है, आई आपको दे दिया 4% यानि 0.04 की power 25 minus 1, 0.04, इसको multiply करेंगे, यहां पर आजाएगा 4, 1, 2, 0 आजाएगी, इसकी value 2.66 आएगी, उसमें से 1 minus कर देना, तो 1.66 हो गया, इसको इधर लाओगे, तो 400 divided by 1.66, decimal हटा दो, तो 40,000 को divide करना है, 166 से, अब यहां पर आप divide करोगे इसको, 1 से तो जाएगा नहीं, छोटा रह जाएगा, 2, 3, 3, 3 से अगर हम करें, तो 3, 18, 3, 3, 4, 3 से भी जादा जाएगा, तो 2 से करना बढ़ेगा, अब 2 स करने पर सरिफ एक ही option बचता है, तो यही हमारा answer आएगा, संजे ने लोन लिया, 5,000,000 का, at the rate of 12% per annum, 4, 3, year, calculate is EMI by flat rate method, तो flat rate method में पहले आपको interest निकालने नहीं, कितना interest बनेगा, इंटरस, simple interest वाले formula से निकालना है, 5,000,000 का लोन है, और interest उस पर आपको 12% का देना है, 3 साल के लिए, divided by 100, बारत ये 36, 36 को 5 से multiply करोगे, तो वो कितना जाएगा, 5,31, 5,35 और 3,18, उसके बाद 3,0 हो रहे हैं, ये तो बन गया interest, अब जब EMI आप निकालोगे, तो EMI के अंदर हम क्या करेंगे, principle लेंगे, 5,000,000 का principle है, उसके अंदर 1,80,000 interest पे करना है, और कितने किस बनेगी, अब यहाँ पर time जितना भी है, तीन साल का time है, तो तीन साल नहीं लिखना, आपको 36 लिखना है, 12 से multiply करके है, क्योंकि EMI बनानी है, आपको मंतली installment बनानी है, तो इन्टो आट करोगे, तो पांच और एक 6,80,000, divided by 36, अब इसको डिवाइड करोगे आपको, तो देखो डिवाइड करेंगे, इसको 6,80,000 को 36 से, तो 36 टू जास से ज्यादा चला जाएगा, तो यह टू वाले तो उमारे दोनों option खता, यानि वन से करेंगे, 8 में से 6, 2, 6 में से 3, 3, 0 अब इसको 9 से करेंगे, या 8 से करेंगे, 9 से अगर करते हैं, तो 9,6 जब 54, 9,3 जब 27, प्लस में 5, 32, तो यह ज़्यादा हो रहा है 9 से, तो इसका मतलब यह वला option भी cancel, यह हमारा answer, तो 26 का option बनेगा A, 27 में कहता है कि राहूल ने इतने रुबे बोरो किये, competitive society से at the rate of 10% per annum for 2 year, EMI using flat rate method, तो वही पहले आप interest निकालो, इंट्रेस्ट है, वह principle है, एक लाख, और इंट्रेस्ट 10% time 2 साल, एक जीरो एक जीरो यह है, तो बीस जार रुपे इंट्रेस्ट बना, तो EMI जब निकालेंगे, तो एक लाख के अंदर, एक लाख principle amount था, बीस जार रुपे इंट्रेस्ट हो गया, दो साल के लिए लोन लिया है, तो 24 से divide कर देंगे, यानि एक लाख बीस जार, 24 पंजे, 120 होते हैं, तो या जाएगा पाँच हजार, इसमें option बनेगा आपका B, question number 28, देखो, इसमें कहता है कि Mr. Sharma borrowed 10 lakh रुपीज from a bank to purchase a house, and decided to repay the loan by EMI in 10 years, if bank charges interest at 9% per annum compounded monthly, calculate the EMI, अब यहाँ पर EMI reducing balance method से निकालनी है, अगर method का नाम नहीं दिया वाना, तो reducing balance method ही लगाना है, आपको, EMI का formula होगया, principle into interest into 1 plus i raise to power n, divided by 1 plus i raise to power n minus 1, and यहाँ पर positive दिया हुआ है, तो यह वड़ा लगाना है, तो principle कितना है, 10 lakh है, interest कितना है, interest है 9%, लेकिन EMI निकाल रहे हैं, तो 12 से divide करेंगे, तो divide करके, जो यहाँ decimal के बात होता है न, वो ही आएगा आपके पास, 0.0075, तो निकालने में time waste मत करना, 1 plus 0.0075 की power आजाएगी 120, ठीक है, क्योंकि 10 साल का time था, 10 साल को 12 से multiply कर देंगे, divided by, 1 plus 0.0075 की power 120, minus 1, इसको इससे multiply करेंगे, 75 आजाएगा, decimal के बात 4 digit नहीं, तो 1, 2, 3, 4, 0 छोड़ो दो, 2, 0 ले लो बस, इसकी value आपको यह दे रहे है, 2.4514, और नीचे इसकी value भी यह आएगी, उसमें से 1 minus करेंगे, तो 1.4514, तो इडेसिमल आप कर देना, cancel, 75 से इसको multiply कर लो, 2, 4, 5, 1, 4 को multiply करना है, 75 से, 54020, 5027, 5525, 22, 5, 2, 10 और दो, 12, 7 से करते हैं, 28, 7 और दो, 9, 35, 27, 24, 33, 31, 7, 2, 14, 3, 17, 5, 2, 7, 8, 2, 1, 3, 8, 1, 8, 3, 8, 5, 5, 0, इसको divide करना है, 1, 4, 5, 1, 4 से, तो इसको जब आप divide करोगे, 1, 4, 5, 1, 4 से, 1, 4, 5, 1, 4, तो यहां पर दो डिजिट 14 हैं, यहां पर 18 हैं, तो मतलब 1 से जाएगा, अब 1 से जाने वाला एक ये हैं, और एक ये हैं, मतलब ये वाला option नहीं है हमारा, ये भी option नहीं है, तो 1, 4, 5, 1, 4, ओपर से बतार लिया 5, अब देखो आप किस पर जाएगा, ये 14 है, 14, 2, 28 हो जाएगा, 14, 3 हो करेंगे तो 42 हो जाएगा, तो वो तो इससे बढ़ा हो जाएगा, यानि 2 पर करना पड़ेगा, तो 2 हमारे पास इसमें आ रहा है, तो ये हमारा option बनेगा, ये वाला option नहीं होगा, तो 28 का answer बन गया भी, उसके बाद 29, 29 में भी वोई EMI आपको निकालना है, तो EMI निकालो, तो प्रिंसिपल आपके पास 45 लाग है, तो यहां पर आपको 40 लाग रखना है, तो 25 साल की इम आई है, interest 6% है 6% के हिसाब से आप निकालोगे 12 से डिवाइड करेके तो यही बनेगा 0.005 1 प्लस 0.005 की पावर 25 को 12 से multiply करोगे तो आज जाएगा 300 तो यहां से 5.20 यह आ गया उसके बाद 3.0 छोड़ दो 3.0 बची 1,2,3 इसकी value 4.4650 divided by यहां भी value है कि उसमें से 1 minus करेंगे तो 3.4650 decimal हटा दो ठीक है? 0 भी काड़ दो अब यहां पर अगर आपको लगता है कि divide होके थोड़ा छोटा हो सकता है तो बेशेक कर लो चोटा क्योंकि जैको पांस से भी डिवाइड हो रहा है उसे आपको division और थोड़ा असानी हो जाएगी करने में तो 5.4640 चार बचेगा पांस ने पंतालिस पांस तिये पंदरा इसको करेंगे तो पांस चिक तीस पांस ने पंतालिस पांस तिये पंदरा उसके बाद ये तो कटेगा तीन से नौर तीन बारा बारा और आठ बीस ये निकटेगा तो अब रहन दो जादा अगर इजली कट रहा है तो काट लो ने तो रहन दो अब इसको टू से multiply कर लेते हैं आ जाएगा टू थरी जा सिक्स टू नाइन जा इसको डिवाइड करना है 693 से अब इसको करेंगे हम टू पे जाएगा तो थरी जा सिक्स टू नाइन जा ही टीन टू सिक्स ट्वैल और थर्टीन जीरो जीरो सेवन माइनस थरी फोर पहली डिजिट टू आए तो पहली डिजिट टू इन तीन जगे आ रही है तो मतलब यह वाला उप्शन तो नहीं है अगली डिजिट आएगी आपके पास देखो अगर यहां 40 है अगर मैं इसको छे से करूँ तो छे से करने पर बनेगा छेती अठारा चैनिवेन चवन और एक पचपन चरीच चटिस पांच एकतालिस ज्यादा हो जाएगा तो छे नहीं लेंगे पांच लेंगे पांच लेंगे का मतलब है कि यह हमारा आंसर आ जाएगा कुशें नोंबर 30 इसकी कउस्ट हमें है 36,000, उस्टुल लाइफ है 15 साल एन्वल डेपरिसेशन इतना है स्क्रेब वेल्यू निकालनी है आन्वल डेपरिसेशन 2000 हो गया कोस्ट है उसकी 36,000 जप्रिसेशन वेल्यू निकालनी है टाइम 15 साल का इसको multiply कर दो 15 दूने 30 इसको दिर लाओ इसको दिर लागे minus करोगे तो आज आएगा 6000 तो यह बनेगा इसका स्क्रेब वेलू और इसको के साथ ही जो इसके mc कुछ है financial mathematics के वो उपने कर लिए तो थोड़ा बहुत आपको idea हुआ होगा कि पूरा question solve करें बिना भी आप अपना सही answer निकाल सकते हो तो आज की इस वीडियो में इतना ही जल्दी मिलते हैं एक next वीडियो में एक नए concept के साथ thanks to all of you